अगर आप लोगों के केमिस्ट्री में हाफ ईयरलीज और प्री boards में सिर्फ रिएक्शंस की वजह से नंबर कट रहे हैं, आप लोगों को वो समझ नहीं आ रही है या याद नहीं हो रही है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। आप लोगों को इस वीडियो की एंड तक सारी रिएक्शंस अच्छे से याद हो जाएगी और समझ भी आ जाएगी। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगी कि प्लीज़ आप लोग सब अपनी कॉपीज़ और पेन लेकर बैठो, ताकि साथ साथ आप मेरे साथ साथ रिएक्शंस को लिखते रहो और समझते रहो, ताकि आपको कहीं कंफ्यूजन भी हो तो आप लिख कर उसे सॉल्व कर पाओ। बाकी इस वीडियो को कम से कम यार दो बार ज़रूर देखना, क्योंकि जब आप दो बार देखोगे तो आप लोगों के दिमाग में चीज़ें बैठेंगी। रिएक्शंस को पाँच छः बार लिखोगे तो जितना आप लोग लिख लिख कर याद करोगे उतना आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। तो आप लोगों को अपनी स्क्रीन पर ये चार रिएक्शंस दिख रही होंगी, ये वर्ड में लिखी हुई है रिएक्शंस। आप लोगों को इन्हें याद करना पड़ेगा किस किस रिएक्टेंट को मिलाने से क्या प्रोडक्ट मिलता है, ताकि जब आप लोगों को रिएक्शन फॉर्मूले के फॉर्म में दी जाए तो आप लोग उसको इजीली लिख पाओ। पहली हमारी है एसिड प्लस मेटल। जब कोई भी एसिड किसी मेटल से रिएक्ट करता है तो हमारा एक वो सॉल्ट देता है, एक मेटालिक सॉल्ट देता है और एक हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है, ठीक है। दूसरे पे आते हैं metal carbonate plus metal hydrogen carbonate से जब एसिड रिएक्ट करता है तो वो एक सॉल्ट देता है, कार्बन डाइऑक्साइड देता है और वाटर देता है, तीन चीज़ें निकालता है, ठीक है। वैसे ही अगर हम लोग बेस और एसिड को मिलाते हैं तो हमारे को सॉल्ट और वाटर मिलता है। मेटल ऑक्साइड को जब हम लोग एसिड से रिएक्ट कराते हैं तो भी हम लोगों को सॉल्ट और वाटर मिलता है। अब हम लोग आगे रिएक्शंस में देखते हैं कि ये हम लोगों को कैसे हेल्पफुल है। पहले हम लोग देखते हैं Acids का रिएक्शन विद मेटल। जैसे हम लोगों ने पीछे देखा कि मेटल और Acids को मिलाते हैं तो कोई दो चीज़ें निकलती है, क्या निकलती है, एक सॉल्ट निकलता है और एक हाइड्रोजन गैस निकलती है। वैसे ही अगर हम लोग यहाँ पे एक एसिड ले लेते हैं H two S O four which is sulphuric acid, इसको अगर हम लोग जिंक से मिलाते हैं तो हम लोगों का हाइड्रोजन गैस निकलेगी और एक सॉल्ट निकल जाएगा। अब आप लोगों को अगर लिखने में प्रॉब्लम हो रही है कि हम लोगों को कैसे लिखना है इसको, तो आप ऐसे याद कर सकते हो कि आपको पता है एसिड और मेटल को मिलाने से हाइड्रोजन गैस निकलेगी, तो इस हाइड्रोजन गैस को आप पहले ही निकाल दो, ठीक है। आप लोगों ने अपने एसिड में से एक एच टू लेके निकाल दिया, बाकी जितने भी रिएक्टेंट्स में बचे हुए कंपोनेंट्स हैं वो आपके सॉल्ट में आ जाएंगे। जैसे यहाँ पे जो आपको सॉल्ट मिल रहा है वो कौन सा मिल रहा है, zinc sulphate which is Z N S O four. Next हम देखते हैं reactions of acids with metal oxide. जब हम लोग एसिड को, यहाँ पे हम लोगों ने एसिड लिया एच सी एल, जब हम लोग एच सी एल को सी ए ओ से मिला रहे हैं, सी ए ओ क्या था हमारा, हम लोगों ने पहले अपनी वीडियो में देखा था फर्स्ट चैप्टर की रिएक्शंस में, C A O was quick lime. अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप लोगों को आई बटन क्लिक करके वो वीडियो भी देख सकते हैं ताकि आप उसे रिवाइज कर लें। अगर हम लोग सी ए ओ में एच सी एल मिलाते हैं तो हम लोगों को कैल्शियम क्लोराइड मिलता है और वाटर मिलता है, ठीक है। हम लोगों ने पीछे देखा था ना कि मेटल ऑक्साइड में जब हम लोग एसिड मिला रहे हैं तो एक सॉल्ट और एक वाटर निकल रहा है, तो वही सेम चीज़ हो रही है यहाँ पे, हमें सी ए सी एल टू का सॉल्ट मिल गया और एच टू ओ वाटर रिलीज हो गया। अब हम देखते हैं reaction of acids with metal carbonate and metal hydrogen carbonate. Metal carbonate में अगर हम देखते हैं तो C A C O three which is calcium carbonate को जब हम एच सी एल एसिड से मिला रहे हैं तो हमारा एक सॉल्ट निकल रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही है और वाटर निकल रहा है। जैसे हम लोगों ने देखा था मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट से क्या निकल रहा था, सॉल्ट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, वही तीनों चीज़ यहाँ पे निकल रही है। क्या क्या, एक सॉल्ट निकल रहा है, जो हमारा मेटल प्रेजेंट होगा, मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट प्रेजेंट होगा, उसी मेटल का हम लोग के पास सॉल्ट आ जाएगा। तो ये एच सी एल प्रेजेंट था तो chloride C A C L two salt मिल गया हमें, वाटर मिल गया और कार्बन डाइऑक्साइड मिल गया। वैसे ही N A two C O three में भी हो रहा है, सोडियम कार्बोनेट में भी सेम चीज़ हो रही है, वैसे ही N A H C O three में हो रहा है, सोडियम बाइकार्बोनेट में या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट में भी सेम एच सी एल के साथ रिएक्शन करके N A C L, water और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही है। अब हम लोग आते हैं H C L. H C L का जब वाटर के साथ रिएक्शन होता है तो हम लोगों के आयंस निकलते हैं, दो आयंस निकलते हैं। कौन कौन से? जब एसिड और वाटर रिएक्ट करता है तो हाइड्रोनियम आयन निकलता है, which is known as H three O positive, इसको हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं। पहले हम लोगों का रिएक्शन है Bases विद मेटल्स। जब हम लोग बेस को, यहाँ पे हमने बेस क्या लिया है एन ए ओ एच, तो हम लोग बेस एन ए ओ एच को Zn से रिएक्ट कराते हैं तो हमारा एक सॉल्ट निकलता है और एच टू गैस। जैसे एसिड में हो रहा था सेम वैसे ही Bases में होता है जब हम लोग मेटल के साथ रिएक्ट करवाते हैं एसिड या बेस का, एच टू गैस निकलती है और एक सॉल्ट बनता है। यहाँ जो सॉल्ट बन रहा है वो कौन सा है? Sodium zincate, N A two Z N O two, N A two Z N O two, ये है हमारा सोडियम जिंकेट सॉल्ट। वहीं अगर हम लोग Bases की रिएक्शंस नॉन मेटालिक ऑक्साइड के साथ, वहाँ पे हम लोग क्या कर रहे थे, एसिड की किसके साथ करवा रहे थे, मेटालिक ऑक्साइड की, और यहाँ हम Bases की किसके साथ करा रहे हैं, नॉन मेटालिक ऑक्साइड की। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड आपका एक नॉन मेटालिक ऑक्साइड है, जब इसकी हम लोग रिएक्शन करवा रहे हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बेस के साथ तो हमारा मिल रहा है calcium carbonate which is C A C O three plus water मिल रहा है हम लोगों को। अगर हम लोग अब आगे देखें तो Bases की रिएक्शन जब हम लोग Acids के साथ करते हैं तो हमारा सॉल्ट और वाटर निकलता है। ये हमारी सबसे बेसिक रिएक्शन है जो आप लोगों से पूछी जा सकती है कि किसी एक बेस की एच सी एल के साथ क्या रिएक्शन होती है। एक हमारा सॉल्ट निकलता है और एक हमारा वाटर निकलता है। यहाँ पे हम लोगों ने क्या लिया, एन ए ओ एच बेस लिया है और एच सी एल हम लोगों ने एसिड लिया है। एच सी एल और एन ए ओ एच को मिला के हमारा एन ए सी एल सॉल्ट बनता है और वाटर रिलीज हो जाता है। आगे हम लोग देखते हैं तो जब हम लोग Bases को, जैसे हम लोगों ने Acids का वाटर के साथ मिला के हाइड्रोनियम आयन देखा था, वैसे ही हाँ जब हम लोग Bases को वाटर के साथ मिलाते हैं तो हमारा हाइड्रोक्साइड आयन निकलता है which is O H minus, O H minus ion release होता है। एन ए ओ एच का वाटर के साथ रिएक्शन तो ओ एच माइनस रिलीज होगा, के ओ एच का होगा तो भी ओ एच माइनस रिलीज होगा, लेकिन इसके साथ जो पॉजिटिव आयन निकलता है वो होता है जो भी मेटल होता है उसका आयन। जैसे पोटेशियम है तो के प्लस हो गया, एन ए है तो एन ए प्लस हो गया, ठीक है, एम जी है तो एम जी टू प्लस, क्योंकि टू का चार्ज होता है एम जी के ऊपर तो एम जी टू प्लस निकलता है हमारा। आगे हम लोग देखते हैं ये रिएक्शन, ये हम लोगों की रिएक्शन एक एक्टिविटी के फॉर्म में आप लोगों की बुक में दी हुई है। ये रिएक्शन बेसिकली क्या है, इसमें लाइम वाटर, लाइम वाटर को स्लेग लाइम भी बोलते हैं। आप लोगों ने chapter 1 की रिएक्शन अच्छे से पढ़ी हो तो आपको पता है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को स्लेग लाइम बोला जाता है। अगर हम लोग लाइम वाटर या स्लेग लाइम में सी ओ टू पास करा दें तो हमारा कैल्शियम कार्बोनेट बन रहा था। ये हमारी chapter 1 में भी रिएक्शन है, ये chapter 2 में भी रिएक्शन है। तो ये रिएक्शन आप लोगों की बेसिकली काफी इंपॉर्टेंट है और बोर्ड पर्सपेक्टिव से और आप लोगों से पूछी जा सकती है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कार्बन डाइऑक्साइड पास कर रहे हैं, तो उससे क्या हो रहा है, एक वाइट प्रेसिपिटेट बन रहा है। प्रेसिपिटेट क्या होता है, something that settles down in a solution. तो वाइट प्रेसिपिटेट किस चीज़ का बन रहा है हमारा, कैल्शियम कार्बोनेट का। अब क्या करते हैं हम लोग, अगर इसी कैल्शियम कार्बोनेट के प्रेसिपिटेट में हम लोग और सी ओ टू ऐड कर दे प्लस कुछ वाटर डाल दे तो हमारा ये वाइट प्रेसिपिटेट डिजॉल्व हो जाता है। क्या हो जाता है, डिजॉल्व।
मतलब ये प्रेसिपिटेट हम लोगों का अब हम लोगों को विजिबली नहीं दिखता, डिसॉल्व हो जाता है सोल्यूशन में। ये हम लोगों की रिएक्शन है। इसको रिएक्शन फॉर्म में देख लेते हैं एक बारी हम लोग। C A O H whole twice को जब आप सी ओ टू से रिएक्ट करवा रहे हैं तो हमारा वाइट प्रेसिपिटेट बन रहा है किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का, प्लस वाटर रिलीज हो रहा है। उसी कैल्शियम कार्बोनेट में जब हम लोग एक्सेस सी ओ टू पास कर रहे हैं या एच और एच टू ओ मिला रहे हैं तो हम लोगों का हाइड्रोजन कार्बोनेट बन रहा है which is soluble in water. Further reactions अगर हम लोग देखें तो हम लोगों के ब्लीचिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर, ये वाली रिएक्शंस आ जाती है। ये सबसे ईजी रिएक्शन है, अगर आप लोग समझे अच्छे से तो आप लोगों को ईजिली समझ भी आ जाएगी। ये है सोडियम हाइड्रोक्साइड की सबसे पहली रिएक्शन है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक एक्वस सोल्यूशन लेते हैं NaCl salt का। NaCl salt हम लोगों ने लिया, इसके एक्वस सोल्यूशन को ब्राइन भी बोलते हैं। ये आप लोगों को नाम याद करना पड़ेगा, aqueous solution of NaCl is called brine. अब इसमें हम लोग क्लोर अल्कली प्रोसेस कराते हैं। ये क्लोर अल्कली प्रोसेस होता क्या है, हम लोग एक बीकर लेते हैं, उसमें एक्वस सोल्यूशन ऑफ NaCl डालते हैं, उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करवाते हैं, ठीक है। जब हम लोग इलेक्ट्रिसिटी पास करवाते हैं तो हमारे को तीन प्रोडक्ट्स मिलते हैं। क्या क्या, NaOH, Cl2 और H2। क्या क्या मिलता है हमारे को, NaOH which is base sodium hydroxide, Cl2 which is chlorine and water. अब यही क्लोरीन हम लोगों का ब्लीचिंग पाउडर बनाने में यूज आता है। कैसे बनता है ब्लीचिंग पाउडर, हम लोग ले लेते हैं स्लेक लाइम या फिर lime water which is C A O H whole twice. इसमें हम लोग जब क्लोरीन ऐड करते हैं तो हमारे को एक सॉल्ट मिलता है C A O C L T, C A O C L two, जिसको हम लोग कहते हैं calcium oxychloride, plus water release होता है। ये जो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है यही आप लोगों का ब्लीचिंग पाउडर होता है। आगे चलते हैं हम लोग बेकिंग सोडा की रिएक्शन पर। बेकिंग सोडा कैसे फॉर्म होता है, NaCl salt में जब हम लोग वाटर, CO2 प्लस अमोनिया मिलाते हैं, ये आप लोगों की सबसे बड़ी रिएक्शन है पूरी टेंथ क्लास की बुक में। इस रिएक्शन को आप लोगों को याद करना पड़ेगा। इसमें चार रिएक्टेंट्स मिला रहे हैं हम लोग। इसमें अमोनिया अक्सर हम लोग भूल जाते हैं लिखना, तो ये आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा कि NaCl में H2O, CO2 और अमोनिया मिलाने पर हमारे दो सॉल्ट्स बनते हैं। एक बनता है हमारा अमोनियम क्लोराइड, दूसरा हमारा बनता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट आप लोगों को मिला है इसी को हम लोग बेकिंग सोडा बोलते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट। जब हम लोग कुकिंग करते हैं तो हम लोग बेकिंग सोडा का तब यूज़ करते हैं केक बनाने में, उसको सॉफ्ट या फ्लफी बनाने में। तो वो सॉफ्ट या फ्लफी कैसे बनता है, जब हम लोगों का हम बेकिंग सोडा डालते हैं और उसको हीट करते हैं तो हम लोगों की N A two C O three एक सॉल्ट बनता है, वाटर रिलीज होता है थोड़ा सा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है यही केक्स को फ्लफी बनाती है। तो आप लोगों का बोर्ड में क्वेश्चन ऐसे ही आएगा कि कौन सी गैस होती है जो केक्स को फ्लफी बनाती है और उसका फॉर्मेशन कंपाउंड से होता है। तो आप लोगों को याद करना पड़ेगा N A H C O three से होता है, विच इज बेकिंग सोडा। अब बेकिंग सोडा को एक, एक और एप्लीकेशन होता है बेकिंग सोडा का, soda acid fire extinguisher. Fire extinguisher, fire कैसे होती है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में फायर स्टार्ट होती है, ठीक है। वैसे ही अगर हम लोग सी ओ टू उसमें डाल देते हैं तो वो एक्सटिंग्विशर की तरह काम करता है। तो वैसे ही अगर हम लोग, अ, बेकिंग सोडा में कोई एसिड, ये एच पॉजिटिव यहाँ पे एसिड डिनोट कर रहा है, ठीक है, ये एसिड अगर कोई हम लोग मिला देते हैं बेकिंग सोडा में तो वो सी ओ टू गैस रिलीज करता है, एच टू ओ और सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड, वो जो एसिड डाला है उसका सोडियम सॉल्ट निकल जाता है। ये जो सी ओ टू यहाँ पे निकला है यही हेल्पफुल होता है किसके लिए, सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर के लिए।
आगे हमारी आती है वॉशिंग सोडा की रिएक्शन। वॉशिंग सोडा कैसे बनता है? सोडियम कार्बोनेट ले लेते हैं हम, प्लस टेन एच टू ओ, इसका रिक्रिस्टलाइजेशन करते हैं हम लोग। क्या करते हैं? सोडियम कार्बोनेट का रिक्रिस्टलाइजेशन करते हैं, तो क्या मिल जाता है हमारे को? वॉशिंग सोडा। रिक्रिस्टलाइजेशन में कुछ नहीं है, जैसे यहाँ प्लस टेन एच टू ओ लिखा है उसी को आप डॉट टेन एच टू ओ लिख दोगे तो आपकी रिक्रिस्टलाइजेशन वाली रिएक्शन आ गई। तो ये जो रिक्रिस्टलाइजेशन फॉर्म होता है N A two C O three dot ten H two, इसी को हम वॉशिंग सोडा बोलते हैं। अब आते हैं हम लोग प्लास्टर ऑफ पेरिस पे। प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे बनता है? Heating gypsum at three seventy three kelvin it gives P O P. जब हम लोग जिप्सम को, जो हम लोगों की बुक में रिएक्शन दी हुई है आप लोगों की टेंथ क्लास की, वो उल्टी दी हुई है रिएक्शन एक्चुअली। आपका बनता कैसे है पीओपी? पहले हम लोग जिप्सम लेते हैं, उसको थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पे हीट करते हैं, तो हमारा C S O four dot half H two आ जाता है। ये आपका पीओपी होता है, C S O four dot half H two O, C S O four dot half H two O, calcium sulphate dot half H two O, ठीक है, प्लस आपका ये one and half H two O भी रिलीज हो जाता है। ये आप लोगों की रिएक्शन हो गई। ये आप लोगों की उल्टी रिएक्शन दी हुई है, मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस से जिप्सम कैसे फॉर्म होता है, वही आप लोगों का जो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है, इसको one and half H two O से जब रिएक्ट कराते हैं तो जिप्सम फॉर्म हो जाता है। तो इसी के साथ आप लोगों का chapter खत्म होता है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो, समझ आई हो आपको सारी केमिकल रिएक्शंस। अगर अभी भी नहीं समझ आई या डाउट लग रहा है तो इस वीडियो को वापस देखो, जितना आप लोग लिख कर प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा अच्छे से समझ आएगी और उतना ईजिली आप एग्जाम में इसको लिख पाओगे। बाकी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। chapter थर्ड और फोर्थ की वीडियोस जल्दी इस चैनल पे आप लोगों को मिल जाएगी और आप लोगों की इसी के साथ केमिस्ट्री की सारी रिएक्शंस खत्म होती है। मिलते हैं ऐसी किसी अच्छी सी वीडियो में। Thank you so much for watching.